नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा के लिए लघु उत्तरीय प्रश्न जो कि आपको तीन नंबर या पाँच नंबर से पूछे जाएँगे। तो प्रश्न है कि मेंडलीफ के आवर्त सारणी और आधुनिक आवर्त सारणी में क्या अंतर है? प्रश्न एक बार फिर से सुनिए, मेंडलीफ के आवर्त सारणी और आधुनिक आवर्त सारणी में क्या अंतर है? तो आप यहाँ उत्तर लिखेंगे और लिखिएगा यहाँ पे मेंडलीफ की आवर्त सारणी और दूसरे तरफ लिखिएगा आधुनिक आवर्त सारणी। अब दोनों में अंतर जो लिखेंगे, इधर एक नंबर दे करके लिखेंगे, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में एक नंबर देंगे और उसमें लिखेंगे इनमें तत्वों को परमाणु भार के बढ़ते क्रम में सजाया गया है। मेंडलीफ की आवर्त सारणी में इनमें तत्वों के परमाणु भार के बढ़ते क्रम में सजाया गया है। अब आधुनिक आधुनिक आवर्त सारणी में एक नंबर देंगे और इसमें लिखेंगे इनमें आवर्तों को परमाणु संख्या के बढ़ते क्रम में सजाया गया है। तो आप समझ गए होंगे कि दोनों में अंतर जो है, एक नंबर में क्या अंतर देखें कि मेंडलीफ की आवर्त सारणी में इनमें तत्वों को परमाणु भार के बढ़ते क्रम में सजाया गया है और आधुनिक आवर्त सारणी में परमाणु संख्या के बढ़ते क्रम में सजाया गया है और इसमें परमाणु भार के बढ़ते क्रम में सजाया गया है। तो दोनों में अंतर एक बता दिया। अब अगले अंतर की ओर देखिए, अब लिखिएगा मेंडलीफ की आवर्त सारणी में दूसरा नंबर और दूसरा नंबर में लिखिएगा मेंडलीफ के आवर्त सारणी में विभिन्न तत्वों के गुण धर्म में समानता एवं भिन्नता के लिए कोई मापदंड नहीं है। अब आधुनिक आवर्त में लिखिएगा दो नंबर देकर के, आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को उनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर सजाया गया है। समझ गए। अगला देखिए तीन नंबर देकर के लिखिएगा मेंडलीफ की आवर्त सारणी से रासायनिक आवर्तता की कोई स्पष्ट व्याख्या करने में सफल नहीं है। तीसरा नंबर में लिखिएगा आधुनिक आवर्त सारणी रासायनिक आवर्त की स्पष्ट व्याख्या करता है। समझ गए। अब चौथा नंबर में लिखिएगा इस आवर्त सारणी में कोई कई की अनियमितताएं जैसे समस्थानिकों का स्थान, कुछ तत्वों के परमाणु द्रव्यमान में गलत क्रमांक। और चौथा नंबर में लिखिएगा मोसले के आधुनिक आवर्त सारणी में इस सभी त्रुटियों को दूर किया गया है।
पांचवा नंबर में लिखिएगा, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में ऐसे कोई स्पष्ट वर्गीकरण नहीं है। पांचवा नंबर इधर लिखिएगा, आधुनिक आवर्त सारणी में, आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों का स्पष्ट वर्गीकरण जैसे सामान्य तत्व, संक्रमा, संक्रमण तत्व एवं उत्कृष्ट गैसों को अलग-अलग रखा गया है। छठा नंबर में लिखिएगा, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में इसके द्वारा स्पष्ट एवं सरल रूप से व्यवस्थित तत्व से तत्वों को समझाना एवं समझ एवं करने के कठिन होती, होती है। और आधुनिक में लिखिएगा, इसके द्वारा स्पष्ट एवं सरल रूप से तत्वों को समझना एवं व्यवस्थित करने में आसानी होती है। तो आप लोग समझ गए होंगे अच्छे से कि मेंडलीफ की आवर्त सारणी और आधुनिक आवर्त सारणी में क्या अंतर है। हो सके तो इसे आप एक बार कॉपी में उतार लें और आप एक बार जरूर घर में पढ़ें ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। और इस तरह का प्रश्न दोस्तों आएगा ही आएगा, जो कि तीन या पाँच नंबर से पूछे जाएंगे।